मुख्य शब्द, की वर्ट्स, जीवों का विकास, प्रजाती करण, अनुकूलन, प्राकृतिक चयन, कृत्रीम चयन, जिवाश्म, सम्रित्ति लक्षन, सजातिय लक्षन हमने सीखा पहला जीवों का विकास के सिध्धान के अनुसार समय के साथ प्रजातियों के आबादी में अंतर आता है प्रकृति में नई प्रजातिया पूर्ववर्ती प्रजातियों से प्राकृतिक चैन के प्रक्रियाद्वारा उत्पन होती रहती है दूसरा, किसी भी सिध्धान को प्रतिपादित करने से पहले कई प्रकार के प्रमान और तथ्य जुटाना, उनकी निरंतर जाच करना और गहन अध्यन करना जरूरी है तिसरा, मनिश्वधारा चैनित लक्षनों के अनुसार, जीवों में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया कृत्रिम चैन है चौथा प्रकृति में निरंतर होने वाली चैन की प्रक्रिया जिनमें भौगोलिक परिस्तितियों के अनुरुप लक्षनों का चैन होता रहता है प्राकृतिक चैन कहां जाता है पाचवा किसी जीव के अपने आवास में ठल जाने के प्रक्रिया को हम अनुकुलन कहते हैं अपने आवास में अनुकुलित जीवों की आबादी समय के साथ बढ़ती रहती है 6. प्रजाती या जीवों का ऐसा समूँ जो आपस में लेंगिक प्रजन कर सके जयविक प्रजाती माना गया 7. विविद जीवों की उत्पत्ति एक समान पुर्वस्य हुई है इसलिए विकास की प्रक्रिया को एक शाकित पेड़ के रुप में दर्शाय जा सकता है